दोस्तों, आज आप सुनेंगे मशहूर इंग्लिश लेखक एलन हाइड की एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी। कहानी का नाम है चक्कर ग्रहों का। तो आइए बिना देर किए शुरू करते हैं अपनी कहानी। अमेरिका के ओरिजॉन नामक इलाके में बोडोन नाम का एक छोटा सा नगर है। 1920 के ज़माने में वहाँ पर बड़े ही अजीबोगरीब स्वभाव वाले दो भाई रहा करते थे। छोटे का नाम था आर्थर कॉवेल। वो तीस साल से ऊपर का हो जाने के बाद भी कुंवारा था। वो एक कॉस्मेटिक सेल्समैन था। उसका बड़ा भाई था फ्रेड कॉवेल। वो चालीस के आसपास की उम्र का था। कम बोलने वाला और अपने आप में ही मस्त रहने वाला एक साधारण सा डॉक्टर था। वो शरीर की नसों और हड्डियों वगैरह की मालिश करके लोगों का इलाज किया करता था। उसकी ज़्यादातर मरीज औरतें ही थीं। आदमी बहुत ही कम उसके पास आया करते थे। जिस इमारत के हॉल में डॉक्टर की दुकान थी, उसी में उसके छोटे भाई आर्थर ने अपना ऑफिस और गोडाउन बनाया हुआ था, जहां से वो अपने ग्राहकों को कॉस्मेटिक्स सप्लाई किया करता था। ये दोनों ही भाई औरतों के मामले में काफ़ी बदनाम थे और चूंकि वो अपने अपने ग्राहकों को एक दूसरे के पास भेजते रहते थे, इसीलिए पूरे शहर के लोगों में ये आम धारणा बनी हुई थी कि वो दोनों अपनी अय्याशियों के लिए आपस में औरतों की अदला बदली करते हैं। नगर के भले और शरीफ लोग इन दोनों से इतने परेशान और दुखी थे कि आपस में कहा करते थे, ये दोनों बदचलन भाई ईश्वर के प्रकोप से किसी हालत में बच नहीं पाएंगे। बस इनके पाप का घड़ा भरने की देर है और ईश्वर का गुस्सा इनके ऊपर बिजली की तरह टूटेगा, देख लेना। अब जो कॉस्मेटिक्स बेचने वाला छोटा भाई था यानी आर्थर, उसके अंदर बहुत सारी बुरी आदतें थीं। उन आदतों में से एक ये भी थी कि वो औरतों की ही तरह शराब का भी बहुत ज़्यादा शौकीन था। एक दिन में दो बोतलें तक पी जाया करता था। बल्कि यूं कहा जा सकता है कि वो हर वक्त नशे में ही रहता था और जैसे जैसे दिन चढ़ता था उसका नशा और तेज़ होता जाता था। एक रात नशे की हालत में बड़ी ही तेज़ी के साथ गाड़ी दौड़ाता हुआ वो अपनी एक विधवा प्रेमिका से मिलने के लिए उड़ा जा रहा था। तभी वो टेलीग्राम के खंभे से टकरा गया। काफ़ी दिनों तक हॉस्पिटल में इलाज कराने के बाद जब वो बाहर आया तो उसका कमर से नीचे का हिस्सा बेकार हो चुका था और वो ज़िंदगी भर के लिए लाचार और अपाहिज बन गया था। उसके डॉक्टर भाई ने अपनी मालिश वगैरह के इलाज से उसकी टांगों की नसों में जान डालने की बड़ी कोशिश की, लेकिन वो अपने अपाहिज भाई को ठीक नहीं कर सका। अपंग होने के कारण आर्थर के सामने जो कई तरह की मुश्किलें पैदा हो गई थीं, उनमें से कई उसके भाई की मदद से थोड़ी कम हो गईं। उसका भाई हर रोज़ कॉवेल हाउस से उसे अपनी कार में दुकान तक लाता और फिर उसके ऑफिस के सोफे पर बैठा देता। फिर आर्थर वहां बैठा बैठा लोगों को फ़ोन करता और उन सारे कामों को अंजाम देता जिनको करने के लिए टांगों की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। नगर के बाहर स्थित डॉक्टर कॉवेल के उस घर में कुल पांच जने रहते थे। उसके और उसके छोटे भाई के अलावा एक तो थी उसकी चौथी बीवी, जिसका नाम था एवा कॉवेल। वो एक मेहनती और नकचढ़ी सी औरत थी। उसके चेहरे पर हमेशा ऐसे भाव रहते थे जैसे सारे संसार का बोझा वो अपने छोटे से कंधों पर संभाले हुए है।
इसके अलावा पहली बीवी से उसकी दो औलादें थीं। उनमें से एक थी लूसिल नाम की चौदह साल की एक सुंदर सी लड़की और दूसरा था एल्टन नाम का एक निकम्मा और बेवकूफ़ सा लड़का। वो बहुत ही दुबला पतला और सेंकिया सा था। अपने छः फीट के लंबे कद की वजह से और भी ज़्यादा दुबला पतला नजर आता था। उसका एक ही शौक था, दिन भर छोटे बड़े पत्थर इकट्ठे करना और उनको पूरी ताकत के साथ हवा में दूर दूर तक फेंकना। बेटी लूसिल पर तो उसके बाप को बड़ा ही गर्व था, लेकिन बेटे एल्टन को लेकर वो काफ़ी परेशान रहता था। उसके बारे में वो अक्सर कहा करता था, भगवान जाने इस लड़के का क्या होगा, इतना बड़ा ऊंट सा हो गया है, लेकिन अभी भी हवा में पत्थर फेंकने के अलावा और कोई काम करना नहीं जानता। लेकिन ये दोनों ही बच्चे अपने अंकल आर्थर के काफ़ी नज़दीक थे और उसे सिर्फ प्यार ही नहीं करते थे, बल्कि एक तरह से उसकी पूजा करते थे। उसके एक्सीडेंट के बाद से तो वो उसका और भी ज़्यादा ख्याल रखने लगे थे। आर्थर का एक्सीडेंट होने से पहले कॉवेल हाउस का माहौल ठीक ठाक और शांति भरा सा ही था, क्योंकि उससे पहले वो सुबह जल्दी अपने काम पर निकल जाता था और रात को देर गए तक लौटता था। अब जब वो अपाहिज हो गया तो कई बार अपने ऑफिस भी नहीं जाता था और घर में ही पड़ा रहता था। इसका नतीजा ये हुआ कि घर में टेंशन रहनी शुरू हो गई। दिन भर दुकान पर काम करने के बाद जब शाम को थका हारा डॉक्टर घर वापस आता तो अपनी पत्नी के चेहरे पर तनाव के लक्षण देखकर पूछता, क्या हुआ एवा, आज मेरे भाई के साथ तुम्हारा झगड़ा तो नहीं हो गया? उसकी पत्नी उससे कभी कुछ नहीं कहती थी, लेकिन सच्चाई ये थी कि वो आर्थर के कारण बहुत ही टेंशन में रहने लगी थी। वो ना सिर्फ उसे गंदी नज़रों से देखता था, बल्कि घर का काम करते समय जब वो उसके आसपास से गुजरती तो उससे छेड़छाड़ करने की भी कोशिश करता था। एवा को हर समय उससे एक डर सा बना रहता था, लेकिन इस बारे में वो अपने पति से कोई बात नहीं करना चाहती थी। इसके दो कारण थे। एक तो ये कि वो घर में कलह पैदा नहीं करना चाहती थी और दूसरे उसे ये भी डर था कि उसका पति अपने भाई की बातों में आकर कहीं उसे ही दोषी ना मानने लगे। दुर्घटना से पहले आर्थर जो कुछ भी कमाता था वो सब शराब वगैरह अपनी गंदी आदतों पर फूंक देता था। अब पैरों से लाचार हो जाने के कारण वो ऑर्डर लेने और माल सप्लाई करने के लिए पहले की तरह ज़्यादा घूम फिर नहीं सकता था, लेकिन गुजर बसर के लिए कुछ तो करना ज़रूरी था। इसलिए उसके दिमाग में एक शानदार आइडिया आया कि क्यों ना वो एस्ट्रोलॉजर के रूप में ज्योतिषी का काम करना शुरू कर दे। असल में अपाहिज होने से पहले उसे अपनी शराबखोरी और औरतबाजी से जो थोड़ा बहुत टाइम मिलता था, उसमें वो तंत्र मंत्र और ज्योतिष से संबंधित किताबें पढ़ता रहता था। इसलिए इस काम में वो बिल्कुल अनाड़ी भी नहीं था। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि उसे इस बारे में कोई बहुत अच्छी जानकारी थी। लेकिन उसे अपने ऊपर इतना यकीन ज़रूर था कि अमेरिका में जो दूसरे फ्रॉड ज्योतिषी एक आध डॉलर के बदले में लोगों का भविष्य बताकर अपना धंधा चला रहे थे, उन्हीं की तरह वो भी उल्टी सीधी बातें करके लोगों को आराम से उल्लू बना लेगा। सो उसने कई अखबारों में अपना विज्ञापन दे दिया और धीरे धीरे लोग उससे अपनी राशि का भविष्य जानने के लिए उसे थोड़े बहुत पैसे भेजने लगे। बहुत ज़्यादा चिट्ठियाँ तो नहीं आईं, लेकिन जितनी भी आईं वो उसका उत्साह बढ़ाने के लिए काफ़ी थी। फिर एक दिन ऐसा कुछ हो गया जिसकी उसने सपने में भी कल्पना नहीं की थी। एक दिन उसके पास अमेरिका की फिल्म नगरी हॉलीवुड से एक आदमी की चिट्ठी आई। आर्थर ने उसकी राशि का चार्ट देखा और उसे ये चेतावनी लिखकर भेज दी कि 1 फरवरी 1992 को वो सावधान रहे, क्योंकि उस दिन उसके ऊपर एक बहुत बड़ा खतरा आने वाला है। अब ये एक अजीब संयोग हुआ कि 1 फरवरी 1992 के दिन उस आदमी की हत्या हो गई। जिस आदमी को आर्थर ने चेतावनी लिखकर भेजी थी वो उस ज़माने का film director William Desmond Taylor था, जिसने मरने से पहले आर्थर की चेतावनी वाला वो पत्र मशहूर फिल्म अभिनेत्री मॉवेल नॉर्मोंड और अपने कुछ दूसरे दोस्तों और जानने वालों को दिखाया था। जब डायरेक्टर की मौत हो गई तो उन लोगों को उस चेतावनी वाले पत्र की याद आई और उसकी चर्चा बड़े ही जोर शोर के साथ अखबारों में हुई। अब एक विद्वान ज्योतिषी और सटीक भविष्यवाणी करने वाले के रूप में आर्थर कॉवेल के नाम की चारों तरफ धूम मच गई। रातों रात वो एक गुमनाम ज्योतिषी से एक ऐसा मशहूर ज्योतिषी बन गया जिसके पास अब लोग दूर दूर से पत्रों के साथ पैसे भेजने लगे अपना भविष्यफल जानने के लिए। अब जब उसका धंधा इस तरह से चमक उठा तो उसने अपना हुलिया भी बदल लिया। वो पहले से ज़्यादा शानदार कपड़े पहनने लगा और अपने चेहरे को ज़्यादा भव्य और रौबदार बनाने के लिए उसने दाढ़ी मूछ भी बढ़ा ली। अपने कॉस्मेटिक्स के गोदामनुमा ऑफिस में ही उसने अपना ज्योतिषी का ऑफिस खोल लिया। अब वहाँ पहले से काफ़ी ज़्यादा भीड़ जुड़ने लगी। आर्थर अब दोनों हाथों से चांदी काट रहा था, लेकिन उसका डॉक्टर भाई उसे फ्रॉड ही समझता था और उसने एक दिन ये बात आर्थर से कह भी दी। उसकी बात के जवाब में आर्थर ने कहा, अगर ये बात है ना तो मैं तुम्हारे सारे परिवार यानी तुम्हारा, तुम्हारी पत्नी एवा और तुम्हारे दोनों बच्चों का भी भविष्यफल बनाता हूँ। तब तुम्हें पता चल जाएगा कि मैं असल में फ्रॉड हूँ कि क्या हूँ। कुछ दिनों बाद अपाहिज ज्योतिषी ने अपने भाई को कहा कि उसने उन चारों का भविष्यफल तैयार कर लिया है और उसके लिए एक बहुत ही बुरी खबर है। डॉक्टर ने पूछा, क्या बुरी खबर है? तुम्हारी पत्नी एवा के ग्रह बहुत ही खराब चल रहे हैं। लेबर डे वाले दिन उसके ऊपर बड़ी भारी मुसीबत आने वाली है। लेबर डे? वो तो नेक्स्ट वीक ही है, डॉक्टर ने थोड़ा परेशान होते हुए कहा। आर्थर ने जवाब दिया, हाँ बिल्कुल है। मेरी मानो तो एवा को ओरेगॉन के इलाके से निकालकर कहीं दूर ले जाओ। बेहतर होगा कि उसे ईस्ट कोस्ट की तरफ ले जाओ। वहाँ के ग्रह उसके लिए अच्छे हैं। तुम उसे चाहे कहीं और भी ले जाओ, लेकिन भगवान के लिए यहाँ से निकाल लो। थोड़ा सोचने के बाद डॉक्टर ने कहा, मैं यहाँ से कहीं बाहर नहीं जा सकता।
अपने मरीजों को ऐसे छोड़कर भला कैसे जाऊंगा? और वैसे भी मुझे तुम्हारे इस नाटक पर ज़रा भी यकीन नहीं है। मेरी नज़र में ये सब सिर्फ ढोंग और फ्रॉड है। आर्थर कंधे उचकाते हुए बोला, ठीक है, तुम्हारी मर्जी, लेकिन बाद में ये मत कहना कि मैंने तुमको सावधान नहीं किया था। लेबर डे यानी मजदूर दिवस की सुबह कॉवेल हाउस में पूरे परिवार ने नाश्ता किया। उसके बाद लूसिल और एल्टन, जो अपने अंकल की सेवा में हर समय तत्पर रहते थे और उसमें बहुत ही श्रद्धा रखते थे, उसे उठाकर बाहर एक घने पेड़ के नीचे ले गए और दरी बिछाकर उसे वहां बैठा दिया। उस दिन छुट्टी होने की वजह से आर्थर का ऑफिस बंद था और वो वहीं पेड़ के नीचे बैठा हुआ अपने ग्राहकों के राशिफल बना रहा था। दोनों बच्चे उसके किसी भी काम को करने के लिए उसके पास मौजूद थे। अब घर में सिर्फ डॉक्टर और उसकी पत्नी ही बाकी रह गए थे। नौ बजने के थोड़ी देर बाद डॉक्टर फ्रेड कॉवेल पेड़ के नीचे बैठे आर्थर और दोनों बच्चों के पास आया और बोला, मैं अपनी दुकान पर जा रहा हूँ। वैसे तो आज छुट्टी का दिन है, लेकिन मेरे कुछ मरीज आने वाले हैं। आर्थर ने ऐसे गर्दन हिलाई जैसे उसकी मजबूरी को समझता हो। फिर उसने पूछा, क्या एवा भी कहीं बाहर जा रही है? नहीं, वो घर पर ही है, उसे घर पर काफ़ी काम है, डॉक्टर ने कहा और वहां से चला गया। ऐसे ही तीन घंटे बीत गए। दोपहर होने को आई थी। आर्थर अभी भी राशिफल बनाने में बिजी था और दोनों बच्चे उसी के पास बैठे थे। उसने लूसिल से कहा, लूसिल, अंदर से मेरे लिए एक ग्लास दूध ले आओ। लूसिल घर में गई और फौरन ही चीखती चिल्लाती हुई वापस आई। वो चिल्ला रही थी, मम्मी मर गई, वो सीढ़ियों के नीचे मरी पड़ी है। आर्थर जोर से बोला, मुझे अंदर लेकर चलो फौरन। उसके कहने पर दोनों बच्चे उसे उठाकर अंदर ले गए। जब लूसिल दहशत भरी नजरों से देख रही थी और एल्टन रोता हुआ अपने कमरे में भाग गया था, तो आर्थर ने एवा कॉवेल की लाश का निरीक्षण किया। वो ऊपर की मंजिल की तरफ जाने वाली सीढ़ियों के पास चित्त पड़ी हुई थी। आर्थर ने झुककर उसके दिल की धड़कन को सुनने की कोशिश की, फिर कलाई पकड़कर उसकी नाड़ी देखी। फिर उसने लूसिल की तरफ देखकर कहा, ये तो वाकई मर चुकी है, मुझे फ़ोन तक घसीट कर ले चलो। आर्थर ने पुरानी डिज़ाइन वाले फ़ोन का रिसीवर उठाकर कान से लगाया और माउथ पीस में अपने भाई का नंबर बताने के बाद थोड़ा इंतज़ार किया। फिर वो माउथ पीस में चिल्लाया, प्लीज़ नंबर को दोबारा ट्राई कीजिए, वहाँ से कोई ना कोई जवाब मिलना ही चाहिए। लेकिन उधर से कोई जवाब नहीं मिला। रिसीवर हुक में लटकाते हुए उसने लूसिल से कहा, ये तो बड़ी ही अजीब बात है, तुम्हारे बाप ने तो कहा था कि वो दिन भर दुकान पर ही रहेगा, फिर वो फ़ोन क्यों नहीं उठा रहा है? हो सकता है अंकल कि पापा लंच के लिए चले गए हों, लूसिल ने कहा। अरे नहीं, वो घर से सैंडविच बनवाकर अपने साथ ले गया था, उनको वो आराम से अपनी मेज़ पर बैठकर खा सकता है। उसके बाद आर्थर ने टेलीफोन डायरेक्टरी में नंबर तलाश करने के बाद ऐसे कई लोगों को फ़ोन किए जिनके बारे में वो जानता था कि वो उसके भाई के मरीज़ थे।
उसने हर एक से यही सवाल किया कि क्या उसका डॉक्टर भाई उनके यहाँ तो नहीं आया। हर जगह से जवाब में इनकार ही मिला और उसे कोई सफलता हाथ नहीं लगी। थक हार कर उसने एक बार फिर से अपने भाई की दुकान का फ़ोन नंबर माउथपीस में चिल्लाकर बताया, लेकिन फिर भी कोई सफलता नहीं मिली। उसने लूसिल से कहा, तुम्हारा बाप अभी भी अपनी दुकान पर नहीं है, पता नहीं कहाँ चला गया है। इसके बाद भी कई बार असफल कोशिशें करने के बाद आखिरकार तीसरे पहर के करीब आर्थर अपने भाई से संपर्क स्थापित करने में कामयाब हुआ। वो बेचैनी से फ़ोन में बोला, आखिर तुम कहाँ गायब हो गए थे फ्रेड? मैं कब से तुम्हें फ़ोन पर फ़ोन कर रहा हूँ? डॉक्टर ने हैरानी से जवाब दिया, लेकिन मैं तो यहीं था, अपनी दुकान में। क्या हुआ है? तुम्हारी पत्नी की अचानक मौत हो गई है, तुम फ़ौरन घर चले आओ। ठीक है, मैं तुरंत पहुँच रहा हूँ, डॉक्टर ने कहा। कुछ ही देर बाद वो घर पर था। बड़ी ही शांत और धीर गंभीर मुद्रा में वो घर की दूसरी मंजिल पर पहुँचा, जहाँ दोनों बच्चों ने अपनी सौतेली माँ को ले जाकर लिटा दिया था। उसने कुछ देर तक अपनी पत्नी की जांच की, फिर नीचे आकर अपने भाई और दोनों बच्चों से कहा, मेरा ख्याल है अंडरटेकर को बुला लेना चाहिए। जिस समय डॉक्टर अंडरटेकर को फ़ोन करके अपनी पत्नी के अंतिम संस्कार के इंतजाम में लगा हुआ था कि बेवकूफ़ से एल्टन ने शोर मचाना शुरू कर दिया कि उसे बहुत ज़ोर से भूख लगी है। मैंने सुबह से कुछ नहीं खाया, मुझे कुछ खाने को चाहिए, जल्दी कुछ खाने को दो मुझे, उसने कहा। उसकी बहन लूसिल ने कहा कि वो सबके लिए कुछ खाने को बना देती है। अपाहिज ज्योतिषी को, जो सुबह से ही काम में जुटा हुआ था, उठाकर उसके कमरे में पहुंचा दिया गया, जहां पर वो विस्की की बोतल को खाली करने में जुट गया। जब तक खाना बनकर तैयार हुआ तब तक ज्योतिषी अच्छे खासे नशे में आ चुका था। सबने मिलकर बड़ी ही तबीयत से खाना खाया, जो कि ऐसी स्थिति में एक बड़ी ही आश्चर्यजनक और अनहोनी सी बात थी, जबकि घर में एक लाश पड़ी हुई थी। जब अंडरटेकर कफन दफन का इंतजाम करने के लिए वहां पहुंचा तो लाश देखने के बाद उसने पूछा, इनको क्या हुआ था? डॉक्टर कॉवेल ने जवाब दिया, शायद दिल का दौरा पड़ा होगा, उसे काफ़ी समय से दिल की बीमारी थी। आप इनको कब दफनाना चाहते हैं? अंडरटेकर ने पूछा। मेरे ख्याल से कल तीसरे पहर ठीक रहेगा, डॉक्टर ने कहा। ये कुछ ज़्यादा जल्दी नहीं है? असल में मैं चाहता हूँ मिस्टर अंडरटेकर कि कल तक ये काम निबट जाना चाहिए। अंडरटेकर ने लापरवाही से अपने कंधों को झटका और फिर लाश को अपने साथ ले जाने का इंतजाम करने में जुट गया। लूसिल जूठे बर्तन धोने चली गई और उसका भाई एल्टन पहुंच पहुंच कर बर्तनों को लगाने लगा। उनका अंकल आर्थर फिर से विस्की पीने में जुट गया। अगली सुबह डॉक्टर एक समस्या में उलझ गया और उसने अपने भाई से जानना चाहा कि ऐसी हालत में जबकि लाश अंडरटेकर के यहाँ पड़ी हुई है, क्या उसका अपनी दुकान पर जाकर मरीजों को देखना सही रहेगा या नहीं। आर्थर ने अपने बड़े भाई को तीखी नज़रों से देखते हुए कहा, ये तो तुम सोचो, मैं क्या बताऊं। डॉक्टर ने अपना हैट सिर पर रखते हुए कहा, मेरे ख्याल से मुझे अपने मरीजों को देख आना चाहिए। मरने वाली तो मर गई, लेकिन उसके लिए जिंदा लोगों की उपेक्षा करना तो ठीक नहीं है। और इतना कहकर वो अपनी दुकान चला गया। उसके जाने के थोड़ी देर बाद ही एक आदमी वहां पर आया। ये था डेप्यूटी शेरिफ सैम मेलहॉर्न। ये उनका परिचित भी था और एवा की मौत की जांच करने के लिए आया था। उसने आर्थर से कहा, बच्चों को कहीं खेलने के लिए भेज दो, मैं तुमसे अकेले में कुछ बात करना चाहता हूँ। लूसिल और एल्टन के वहां से जाने के बाद उसने ज्योतिषी से पूछा, अब मुझे बताओ कि यहाँ ठीक ठीक क्या हुआ था। अपाहिज आर्थर ने उसे सारी बात का ब्यौरा दिया। फिर उसने पूछा, क्या बात है सैम, क्या तुम्हें कोई गड़बड़ी का अंदेशा है? सैम ने जवाब दिया, सच कहूँ तो बिल्कुल है। अंडरटेकर ने मुझे खबर दी थी और मैंने जाकर मिसेज एवा की लाश को चेक किया। उसकी नाक और मुंह पर कुछ ऐसे निशान हैं जैसे किसी कपड़े पर कोई दवा लगाने के बाद ज़बरदस्ती उसे वहां दबा कर रखा गया हो। इतना ही नहीं, उसकी गर्दन की हड्डी भी टूटी हुई है। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि ये सब हुआ कैसे? आर्थर ने जवाब दिया, अब ये भला मैं कैसे बता सकता हूँ कि क्या हुआ? मैं तो बाहर पेड़ के नीचे बैठा काम कर रहा था। सैम ने गर्दन हिलाते हुए कहा, हाँ ये तो मैं सुन चुका हूँ कि पिछली सुबह तुम डॉक्टर के दुकान पर जाने से पहले ही बच्चों के साथ पेड़ के नीचे जाकर बैठ गए थे। बाद में दोपहर के करीब जब लड़की घर में गई तो उसने मिसेस कॉवेल को मरा हुआ पाया। तो क्या ऐसा हो सकता है कि जब तुम्हारा भाई घर से अपनी दुकान के लिए रवाना हुआ उस समय एवा की मौत हो चुकी थी? आर्थर ने कंधे उचकाते हुए कहा, हाँ हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। देखो आर्थर, मैं इस वक्त मजाक के मूड में बिल्कुल नहीं। मैं यहाँ इस मौत की तफ्तीश करने आया हूँ, इसलिए मुझे सीधे सीधे जवाब दो। अरे तो मैं भी मजाक कहाँ कर रहा हूँ सैम, तुमने एक सवाल किया और मैंने कहा कि हाँ कुछ भी हो सकता है, लेकिन ये सब कहने के पीछे आखिर तुम्हारा असली मतलब क्या है? सैम ने कठोर स्वर में कहा, तुम फिलहाल मेरे असली मतलब को छोड़ो। मैं तुम्हें इतना ज़रूर बता सकता हूँ कि एवा कॉवेल की मौत के पीछे कोई ना कोई गड़बड़ ज़रूर है। उसकी मौत दिल का दौरा पड़ने से नहीं हुई है, बल्कि मुझे ये लगता है कि उसकी हत्या की गई है। उसके बाद डेप्यूटी मेलहॉर्न ने कॉवेल हाउस के अंदर बाहर काफ़ी कुछ चीज़ों की जांच की, लेकिन उसे काम की कोई बात पता नहीं चली। निराश होकर वो वहां से चला गया। वहां से वो सीधा डॉक्टर की दुकान पर पहुंचा। जाते ही उसने सवाल पूछने शुरू किए, कल तुम अपनी दुकान से कहाँ गए थे डॉक्टर? मैं तो कहीं भी नहीं गया, आर्थर का फोन आने तक मैं यहीं अपनी दुकान में ही था, डॉक्टर ने कहा। लेकिन आर्थर ने तो तुमसे बात करने के लिए कई बार फोन ट्राई किया था, लेकिन यहाँ से कोई जवाब नहीं मिला था। ये बात मुझे भी समझ नहीं आई, क्योंकि मैं तो सुबह से दुकान पर ही मौजूद था, डॉक्टर ने मुलायम स्वर में कहा। क्या तुम अपनी इस बात को साबित कर सकते हो? सैम ने पूछा। देखिए शेरिफ, ये तो मुश्किल है। मुझे कल कई मरीजों के आने का इंतज़ार था, लेकिन हैरानी की बात है कि कोई भी नहीं आया। मुझे लगता है कि शायद कल छुट्टी का दिन था, इस कारण वो लोग नहीं आए। सैम ने व्यंग्य भरे स्वर में कहा, तुम ये चाहते हो कि मैं तुम्हारी इस बात पर यकीन कर लूं कि तुम सुबह से लेकर तीसरे पहर तक अपनी दुकान पर बैठे रहे और तुमसे मिलने के लिए कोई भी नहीं आया?
देखो सैम, तुम मेरी बात का यकीन करो या ना करो, लेकिन सच्चाई तो यही है। सैम कुछ देर उसे चुपचाप बैठा घूरता रहा, फिर उसने कहा, लेकिन एक बात और भी है डॉक्टर, तुम अपनी पत्नी की मौत से कोई खास परेशान या दुखी नजर नहीं आ रहे हो। आज दोपहर बाद उसे दफनाया जाना है और तुम इत्मीनान से अपनी दुकान पर यहाँ बैठे हुए हो। डॉक्टर ने पहले जैसे ही शांत स्वर में कहा, परेशान या दुखी होने से क्या मुर्दे फिर से जिंदा हो जाते हैं? वैसे भी मुझे बेकार का दिखावा पसंद नहीं है। इस बार सैम ने कड़े स्वर में कहा, देखो, मुझे तुम्हारी पत्नी के चेहरे पर कुछ ऐसे निशान मिले हैं जैसे उसके मुंह पर क्लोरोफॉर्म या ऐसी ही कोई चीज़ कपड़े पर लगाकर उसका मुंह दबाया गया हो। उसकी गर्दन की हड्डी भी टूटी हुई है। एक डॉक्टर होने के बावजूद तुमने ये सारी बातें नोट क्यों नहीं की? और ऊपर से तुम अपनी पत्नी की मौत को इतने भावहीन और शांत तरीके से ले रहे हो जैसे कुछ हुआ ही ना हो। डॉक्टर ने कहा, बेकार की भावुकता और उत्तेजना से आखिर हासिल भी क्या होगा? इस बार सैम अपने ऊपर कंट्रोल नहीं रख पाया। उसने कहा, अब तो मुझे पूरा यकीन होने लगा है कि यह हत्या तुम्ही ने की है। मैं तुम्हें अभी इसी वक्त अपनी पत्नी की हत्या के आरोप में गिरफ्तार कर रहा हूं। चलो मेरे साथ। और डॉक्टर कॉवेल को उसकी पत्नी की हत्या के अपराध में गिरफ्तार करके काउंटी जेल में बंद कर दिया गया। लेकिन पता नहीं क्यों डेप्यूटी मेलहॉर्न अभी पूरी तरह से संतुष्ट नहीं था। उसे डॉक्टर के उस अपाहिज भाई आर्थर का व्यवहार भी काफ़ी अजीबोगरीब सा लगा था, इसलिए वो एक बार फिर से कॉवेल हाउस पहुंच गया। अपाहिज ज्योतिषी दो पेड़ों के बीच में हैमॉक बांधकर उसमें झूल रहा था। उसका भतीजा एल्टन उसके पास ही कंकड़ पत्थरों का ढेर लगाए हुए उनको हवा में दूर दूर तक फेंक रहा था। मेलहॉर्न ने आर्थर से कहा, मैंने तुम्हारे भाई को हत्या के अपराध में गिरफ्तार करके जेल में बंद कर दिया है। ज्योतिषी ने कोई खास प्रतिक्रिया नहीं दी। अच्छा ठीक है, तो फिर अब मुझसे क्या चाहते हो? मेलहॉर्न बुरी तरह से झुंझला गया। आखिर तुम कैसे भाई हो? तुम्हारे घर में एक मौत हो गई है, तुम्हारे भाई को उसकी पत्नी की हत्या के अपराध में गिरफ्तार कर लिया गया है और तुम्हारे ऊपर इस सब का कोई भी असर नहीं हो रहा। आर्थर ने बड़े ही आराम से कहा, क्या असर होगा? मैंने तो इस बारे में पहले ही अपने भाई को सावधान कर दिया था, लेकिन उसने मेरी बात सुनी ही नहीं। पहले ही सावधान कर दिया था? किस बारे में सावधान कर दिया था? उसकी पत्नी एवा के बारे में। मैंने अपने भाई को पहले ही बता दिया था कि लेबर डे वाले दिन एवा के ग्रह खराब हैं और वो उसे यहाँ से कहीं दूर ले जाए, लेकिन वो माना ही नहीं। तो ग्रहों को जो करना था वो उन्होंने कर दिया। मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि तुम ये क्या बकवास कर रहे हो आर्थर। अरे सैम, ये ग्रह नक्षत्रों की गणना का बारीक हिसाब किताब है, तुम्हारी मोटी बुद्धि में ये कभी नहीं आने वाला। ये सुनकर एल्टन, जो पास खड़ा हुआ उन दोनों की बातचीत को सुन रहा था, बड़ी ही जोर से खिलखिलाकर हंस पड़ा। इस बात पर मेलहॉर्न बहुत ही बुरी तरह से चिढ़ गया। उसने दांत पीसते हुए कहा, वो समझ में आएगा या नहीं वो तो पता नहीं, लेकिन एक और बात मुझे अच्छी तरह से समझ में आ रही है, और वो ये कि मैं तुम दोनों को भी गिरफ्तार कर लूं। लेकिन किस अपराध में? आर्थर ने पूछा। हत्या में सहयोग देने के अपराध में। तुम दोनों का ये बर्ताव बड़ा ही अजीब सा है और मुझे पूरा यकीन है कि इस हत्या में अपने भाई का तुम दोनों ने भी साथ दिया है। लिहाजा आर्थर और एल्टन दोनों चाचा भतीजे को गिरफ्तार करके उसी जेल में बंद कर दिया गया जहां डॉक्टर फ्रेड पहले से ही बंद था। एवा कॉवेल को दफना दिया गया और मेलहॉर्न उसकी हत्या के रहस्य पर से पर्दा हटाने की कोशिश में लग गया। उसने उन तीनों को साथ साथ की कोठरियों में बंद करवा दिया और उनके अंदर डिक्टाफोन लगवा दिए। उसने सोचा था कि वो उन तीनों की आपसी बातचीत को सुनकर सच्चाई का पता लगाने में कामयाब हो जाएगा, लेकिन आर्थर, एल्टन और फ्रेड कॉवेल के आपसी बातचीत में ऐसी कोई बात नहीं सुनाई दी जो एवा कॉवेल की मौत से संबंधित होती। जब तीन हफ्तों की मेहनत के बाद भी कोई सफलता मिलती नहीं दिखाई दी तो इलाके के डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी बेन फिशर ने बाहर से मदद लेने का निश्चय किया। उसने सिएटल से ल्यूक एस नाम के एक बड़े ही होशियार क्रिमिनोलॉजिस्ट को बुलाया। आते ही ल्यूक ने सबसे पहला काम तो ये किया कि कब्र से लाश को निकलवा कर उसकी जांच की। लाश में अभी ज़्यादा परिवर्तन आना शुरू नहीं हुआ था। नाक और मुंह के निशान अभी भी मौजूद थे, वही लाल निशान जिन्होंने सबसे पहले मेलहॉर्न के मन में शक पैदा किया था। उनको बहुत बारीकी से देखने के बाद ल्यूक भी उसी नतीजे पर पहुंचा जिस पर पहले मेलहॉर्न पहुंचा था कि किसी कपड़े को क्लोरोफॉर्म या उसी जैसे किसी अन्य द्रव्य में भिगोकर उस औरत के नाक और मुंह पर खूब जोर से दबाकर रखा गया था। उसने इस संभावना पर विचार करना शुरू किया कि हत्यारा दबे पांव पीछे से मिसेज एवा कॉवेल के पास पहुंचा। वो शायद उसका दम घोंटकर उसे जान से मार देना चाहता था, लेकिन उसी दौरान हत्यारे द्वारा उस औरत के सिर को इस बेदर्दी के साथ पीछे की तरफ खींचा गया कि उस झटके की वजह से उसकी गर्दन की हड्डी टूट गई। ल्यूक ने डॉक्टर कॉवेल को उसकी कोठरी से निकलवाकर एक अलग कमरे में उससे बात की ताकि आर्थर और एल्टन उन दोनों की बात को ना सुन सकें। ल्यूक ने उससे कहा, देखो डॉक्टर, मैं तुमको बता देना चाहता हूँ कि तुम एक बड़ी ही भारी मुसीबत में फंस गए हो और तुम्हारे बचने का सिर्फ एक ही रास्ता है कि तुम हमारे साथ सहयोग करो। लेकिन मैं क्या सहयोग कर सकता हूँ? डॉक्टर ने पूछा। तुम सच बोलकर हमारी मदद कर सकते हो। लेकिन मैंने तो अब तक जो कुछ भी कहा वो सब सच ही कहा है। तुम्हारा कहना यह है कि जिस दिन तुम्हारी पत्नी की हत्या हुई तुम अपनी दुकान पर ही थे, लेकिन तुम्हारा भाई कहता है कि उसने तुम्हारी दुकान पर कई बार फ़ोन किया लेकिन वहां से कोई जवाब नहीं मिला। मुझे नहीं पता कि ऐसा क्यों हुआ इंस्पेक्टर, लेकिन मेरे फ़ोन की घंटी तो एक बार भी नहीं बजी थी। तो तुम्हारे कहने का मतलब ये है कि तुम्हारा भाई झूठ बोल रहा है? देखिए, वो मुझे नहीं पता, लेकिन मैं तो सच बोल रहा हूँ। तुम्हारी बेटी ने भी यही बयान दिया है डॉक्टर कि तुम्हारे भाई ने तुम्हारी दुकान पर कई बार फ़ोन किया, लेकिन वहाँ से कोई जवाब नहीं मिला। क्या वो भी झूठी है? अब इसका मैं क्या जवाब दूँ? मैं इस बारे में कुछ नहीं जानता। ल्यूक ने कैदी की आँखों में झांकते हुए पूछा, मैंने तुम्हारी अपॉइंटमेंट बुक भी देखी है डॉक्टर। लेबर डे की उसमें एक भी अपॉइंटमेंट नहीं है। फिर तुम उस दिन अपनी दुकान पर क्यों गए थे? क्योंकि मेरे पास बहुत सारे मरीज़ बिना अपॉइंटमेंट्स के भी आते हैं। मुझे अपने ऐसे ही कुछ मरीजों के आने की उम्मीद थी उस दिन। इस पूरी बातचीत के दौरान ल्यूक बड़ी ही बारीकी से डॉक्टर के चेहरे के हाव भावों को देखता रहा था। डॉक्टर बराबर उससे नज़रें मिलाकर बात कर रहा था और यही बात ल्यूक को परेशान कर रही थी। उसे लग रहा था कि या तो यह आदमी बिल्कुल निर्दोष है या फिर हद से ज़्यादा चालाक और मक्कार है। उसने अपना अगला सवाल किया, मैं एक बात और जानना चाहता हूँ डॉक्टर, तुम्हें अपनी पत्नी के अंतिम संस्कार की इतनी जल्दी क्यों थी? तुमने मौत के अगले दिन ही उसे दफना दिया। क्या ऐसा करना कानून के हिसाब से जुर्म है इंस्पेक्टर? नहीं, जुर्म तो नहीं है, लेकिन आमतौर पर कोई भी इतनी जल्दी ये काम नहीं करता। तो अगर आमतौर पर जैसा किया जाता है, कोई आदमी अगर वैसा ना करे तो इसका मतलब है कि वो हत्यारा हो जाता है? डॉक्टर ने बड़े ही शांत स्वर में कहा। नहीं, ये तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन क्या ये बात बहुत ही हैरानी वाली नहीं है कि एक डॉक्टर होने के बावजूद तुम अपनी पत्नी के चेहरे पर उन निशानों को नहीं देख सके? ना ही तुमको ये पता चला कि उसकी गर्दन की हड्डी टूटी हुई है। असल में मैं अपनी पत्नी की मौत से बहुत ही परेशान था और बुरी तरह बौखला गया था, इसीलिए लाश को अच्छी तरह नहीं देख पाया। लेकिन इतने परेशान भी नहीं थे कि अंडरटेकर द्वारा वहाँ से लाश ले जाई जाने का इंतजार कर लेते, बल्कि उसके आने से पहले ही, जबकि लाश अभी घर में ही पड़ी हुई थी, तुम लोगों ने खाना बनवा कर खाया। डॉक्टर ने ल्यूक की आँखों में आँखें डालकर सवाल किया, क्या ये ज़रूरी है कि मुर्दा लोगों के गम में जिंदों को भी मर जाना चाहिए? और वैसे भी मैं आपको बता दूँ इंस्पेक्टर कि जब मुझे भूख लगती है तो वो मुझसे बर्दाश्त नहीं होता। ल्यूक को कुछ समझ में नहीं आ रहा था, उसे आगे बढ़ने का कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा था। अब उसने कॉवेल हाउस की तलाशी लेने का निश्चय किया। तलाशी के दौरान उसे अपाहिज आर्थर के कमरे से शराब की खाली बोतलों के ढेर के साथ बड़ी भारी मात्रा में सस्ता साहित्य मिला और उनके साथ ही मिली हिप्नोटिज्म की एक किताब, जिसकी हालत बता रही थी कि उसे कई बार पढ़ा गया था। अभी तक ल्यूक का सारा ध्यान सिर्फ डॉक्टर फ्रेड कॉवेल पर ही केंद्रित था, लेकिन अब उसने आर्थर से भी मिलने का फैसला किया। उसने उसे भी उसी कमरे में बुलाया जिसमें वो उससे पहले उसके बड़े भाई से बात कर चुका था। पहली नज़र में ही ल्यूक को इस बात का एहसास हो गया कि ये अपाहिज ज्योतिषी असल में बहुत ही मक्कार और धूर्त किस्म का आदमी है। जब ल्यूक ने उससे सवाल करने शुरू किए तो आर्थर ने उसे पैनी नज़रों से देखते हुए किसी पहुँचे हुए ज्योतिषी की तरह कहा, मैं तुम्हें सिर्फ इतना बता सकता हूँ ऑफिसर कि तुम गलत दिशा में भटक रहे हो। हत्यारा वो नहीं है जिसे तुम हत्यारा साबित करने की कोशिश कर रहे हो। तो फिर कौन है हत्यारा? ल्यूक ने पूछा।
ये पता लगाना मेरा काम थोड़ी है, तुम्हारा काम है, लगाओ। इतना कहकर वो ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा। ये एक ऐसा भयानक अट्टहास था कि ल्यूक के सारे शरीर में एक झुरझुरी सी दौड़ गई। किसी सूत्र की तलाश में ल्यूक ने एक बार फिर से घर की तलाशी ली। इस बार उसे आर्थर के ज्योतिष संबंधी कागजों के बीच में से एक थोड़ा मुड़ा सा छोटा कागज़ मिला, जिस पर लिखा था, साढ़े ग्यारह ए एम, तीन सितंबर, सोमवार। और सब जगहों पर लेबर डे चाहे एक मई को मनाया जाता हो, लेकिन ल्यूक को ये मालूम था कि अमेरिका और कनाडा में लेबर डे सितंबर के पहले सोमवार को मनाया जाता है। तीन सितंबर को सोमवार था और साथ ही लेबर डे भी। इसी दिन एवा की हत्या भी हुई थी। उसने उस कागज़ की लिखावट को आर्थर के लिखे कागज़ों से मिलाकर देखा और पाया कि वो उसी के हाथ की लिखावट थी। फिर वो आर्थर के दोस्तों और परिचितों से मिला और उनसे उसे पता चला कि उसे अपने ज्योतिष के साथ साथ अपनी सम्मोहन शक्ति पर भी बड़ा ही विश्वास था। उसने कई लोगों को बड़े ही गर्व के साथ ये बताया था कि वो अपने भतीजे एल्टन के ऊपर अक्सर सम्मोहन के प्रयोग करता रहता है। ल्यूक एल्टन से भी अकेले में बातचीत कर चुका था, लेकिन उसे कोई काम की बात अभी तक मालूम नहीं हुई थी। उसने ये ज़रूर नोट किया था कि बातचीत के दौरान एल्टन हर वक्त कुछ खोया खोया सा था, जैसे उसका दिमाग कहीं और भटक रहा हो। लोगों से बातचीत करने में ल्यूक को ये भी पता चला कि एल्टन अपने बाप की बजाय अपने चाचा आर्थर के ज़्यादा नज़दीक था और उसमें बहुत गहरी श्रद्धा भी रखता था। अब इन नए तथ्यों की रोशनी में ल्यूक के दिमाग में ये सवाल कुलबुलाने लगा कि कहीं आर्थर ने अपनी सम्मोहन शक्ति से जो अपने भतीजे को अपनी मुट्ठी में कर रखा है, कहीं एवा की मौत के साथ उस बात का तो कोई संबंध नहीं है। इस सवाल ने एक बारगी तो उस नौजवान जासूस को हैरान कर दिया, लेकिन जब उसने ठंडे दिमाग से पूरे सिचुएशन पर विचार किया तो उसे ऐसा लगा जैसे वो रहस्य की घनी धुंध को चीरकर मामले की जड़ तक पहुँचने में कामयाब हो गया है। वो इस नतीजे पर पहुँचा कि डॉक्टर कॉवेल की हरकतें चाहे कितनी भी सनक भरी और अजीबोगरीब क्यों ना रही हों, लेकिन असल में वो पूरी तरह निर्दोष है और उसका अपनी पत्नी की हत्या से कोई संबंध नहीं है। असल में इस पहेली का हल छिपा हुआ था एल्टन कॉवेल और उसके अपाहिज चाचा आर्थर कॉवेल के आपसी संबंधों के बीच। ल्यूक ने महसूस किया कि वो खोया खोया सा बेवकूफ़ लड़का तब तक हत्या के बारे में कुछ नहीं बताएगा जब तक उसके दिमाग को किसी तरह का तेज झटका देकर उसके चाचा के हिप्नोटिज्म के असर से बाहर नहीं निकाला जाएगा। अपनी इस थ्योरी पर विचार करते समय ल्यूक को समझ आया कि एल्टन ही इस मामले की सबसे कमज़ोर कड़ी है।
इसलिए उसे तोड़ने के लिए उसने एक बड़ी ही खूबसूरत चाल चली। सबसे पहले तो उसने एल्टन को अपने चाचा से दूर एक ऐसी अंधेरी कोठरी में बंद करवा दिया, जहाँ किसी दूसरे आदमी की शक्ल दिखाई देने की बात तो दूर किसी की आवाज़ तक नहीं सुनाई देती थी। इसके बाद उसने एक मशहूर अखबार की एक नकली कॉपी छपवाई, जिसमें मोटे मोटे अक्षरों में ये खबर छपी थी, आर्थर कॉवेल ने अपना जुर्म कबूला। फिर उसने एल्टन की कोठरी में जाकर अखबार की वो लाइन उसे दिखाते हुए कहा, ये लो एल्टन, जरा इसे देखो। अंधेरी कोठरी के भयानक अकेलेपन से एल्टन पहले ही घबराया हुआ था। जब उसने अपने चाचा के बारे में छपी वो खबर देखी तो वो बुरी तरह से टूट गया। अचानक ही वो जोर से चिल्लाया, मुझे यहाँ से बाहर निकालो प्लीज, मैं सब कुछ बता दूंगा, लेकिन मुझे यहाँ से बाहर निकालो। और उसके बाद जो कहानी निकलकर सामने आई वो अमेरिकी जुर्म के इतिहास की एक बहुत ही अनोखी और विलक्षण घटना थी। अपाहिज आर्थर की गलत हरकतों को एवा ने न सिर्फ बेरुखी के साथ नकार दिया था, बल्कि वो उसकी ज़्यादा खुराक की वजह से उसे पेटू और भुक्खड़ के साथ साथ और भी न जाने क्या क्या कहकर चढ़ाने लगी थी। आखिरकार आर्थर ने अपनी भाभी को रिमोट कंट्रोल के जरिए खत्म करने का निश्चय किया। उसने धीरे धीरे एल्टन के कच्चे दिमाग में उसकी सौतेली माँ के खिलाफ जहर भरना शुरू कर दिया। उसने उस बेवकूफ़ लड़के को बताया कि ये उसकी मरी हुई माँ की दिली इच्छा है कि वो अपनी सौतेली माँ की हत्या कर दे। आर्थर ने ही उसे तरीका बताया कि वो एक कपड़े को अमोनिया में भिगोए और उसे दबाकर उसके मुंह पर रख दे। इससे वो बड़े ही आराम से उसका दम घोंटकर उसे मारने में कामयाब हो जाएगा। ज्योतिषी ने लेबर डे से एक हफ्ता पहले अपने डॉक्टर भाई को ग्रहों के खतरे के बारे में सावधान करते हुए एवा को वहां से कहीं दूर ले जाने के लिए इस विश्वास के साथ कहा था कि वो उसकी बात पर कतई अमल नहीं करेगा। ऐसा उसने इसलिए किया था कि खुद उसके ऊपर किसी तरह का संदेह ना किया जा सके। आर्थर अपने भाई से इसलिए नफरत करने लगा था कि वो उसे दोबारा चलने फिरने लायक बनाने में नाकाम रहा था। इसीलिए इस शैतानी साजिश का एक घिनौना पहलू ये भी था कि अगर एवा की मौत के बारे में कोई संदेह पैदा हो तो डॉक्टर के खिलाफ ऐसे हालात पैदा कर दिए जाएं कि अपनी पत्नी की हत्या का संदेह उसी के ऊपर जाए। अपनी भाभी की मौत का सही समय निश्चित करने के लिए उसने अपनी ज्योतिषी गणना के अनुसार कागजों पर काफ़ी हिसाब किताब लगाने के बाद आखिर वो समय और दिन निश्चित किया जिसका कागज़ बाद में जासूस ल्यूक के हाथ में लगा था। लेबर डे वाले दिन जब आर्थर पेड़ के नीचे बैठा काम कर रहा था तो साढ़े ग्यारह बजे के करीब उसने लूसिल को किसी बहाने से पेड़ से दूर भेज दिया।
उसके जाते ही उसने एल्टन को घर के अंदर भेज दिया ताकि वो अमोनिया वाले कपड़े से एवा का दम घोंट दे। एल्टन ने अपना काम बहुत ही अच्छी तरह से किया, लेकिन सौतेली माँ का दम घोंटने के चक्कर में उससे गलती से उसकी गर्दन भी टूट गई। उसके बाद वो भोलेपन की मूर्ति बना फिर से अपने चाचा के पास जाकर बैठ गया। बाद में आर्थर ने लूसिल को अपने लिए दूध लाने के लिए घर के अंदर भेजा। लूसिल को ही प्रभावित करने के लिए उसने बार बार अपने भाई की दुकान पर फ़ोन करने का नाटक किया था, जबकि असल बात यह थी कि उसने एक बार भी उसका नंबर एक्सचेंज तक नहीं पहुँचने दिया था। यही वजह थी कि डॉक्टर कॉवेल की दुकान के फ़ोन की घंटी एक बार भी नहीं बजी थी। एल्टन को उम्र कैद की सज़ा दी गई, लेकिन दस साल की सज़ा काटने के बाद उसकी बाकी सज़ा माफ़ कर दी गई, क्योंकि वो अपनी नासमझी के कारण अपने चाचा के हाथ का मोहरा बन गया था। आर्थर कॉवेल को, जो कि अपाहिज होने के बावजूद असली हत्यारा था, फांसी की सज़ा दी गई। यानी लोगों को उनके अशुभ ग्रहों से सावधान करने वाला खुद अपने अशुभ ग्रहों से सावधान नहीं रह सका। दोस्तों, ये कहानी आपको कैसी लगी इसके बारे में अपनी राय शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। जल्दी ही एक और कहानी के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अलविदा।